अध्यक्ष महुद है अध्यक्ष महुद है आज मैं अपने NDA के गडबंदन को और प्रधान मंत्री जी को मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ कि इस अविश्वास प्रस्ताव पर बोलने का मुझे मौका दिया लेकिन जो ये दिरिश्य अध्यक्ष मौद है इस प्रजात अंत्र के मंदिर में आज हम देख रहे हैं जिस प्रजात अंत्र के मंदिर में इस देश की संस्कृती इस देश का सदवाव इस देश की विचारधारा निर्मित की जाती जिस प्रजात तंत्रक के मंदिर से देश की 140 करोड जंता अपनी प्रेणा लेती उस प्रजात तंत्रक के मंदिर में ये स्पष्ठ हो गया है अद्यक्ष मौदे कि इन लोगों को ना देश की चिंता है ना प्रधान मंत्री के पद की चिंता है ना राश्ट्रपती के पद की चिंता है इनको तो केवल अपनी हैसियत की चिंता है ये देश को पूर्नूप से स्पष्ठ हो गया है अधियक्ष मोदे मुझे 20 साल हो गए है इस संसद में मेरा अपना स्वभाग्य में मानता हूँ लेकिन ऐसा द्रिश्य में मैंने दो दशक में नहीं देखा है कि जिस तरीके से देश के सर्वोच्य पद के व्यक्ति 140 करोड जनता के रिदे में स्थापे इस देश के प्रदान मंत्री के प्रती जो शब्दों का उप्योग में फक्स के द्वारा किया गया है मैं मानता हूँ कि सदन के सामने नहीं लेकिन देश की जनता के सामने इने माफी मांदी चाहिए आज जो ग्रिश्य हम देख रहे हैं अध्यक्ष मौदे कि आविश्वास प्रस्ताव के आधार पर अध्यक्ष मौदे मैं आपका संद्रक्षन चाहूंगा ये बोलने के लिए कभी तैयार हो जाते हैं लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं होते ना देश की जनता की ठोक कर दो बार चुनाव में नतीजा हजमिल करने के लिए तैयार है ना सदन की बात सुनने के लिए तैयार है आज जो स्तिती उत्पन हुई है अधियक्स मोदे जो अविश्वात प्रस्ताव लाया गया सर आपका संग्रक्षन मैं चाहता हूँ इनको कंट्रोल किया जाए देश की जन्ता ने तो अपना पूरा पूरा परिणाम इनके चेरे पे दिखा दिया जो दद्दा के सामने नहीं कर पा रहे है वो आज सदन में बेट के कोशिश कर रहे है करने के लिए जो अविश्वात प्रस्ताव इनके द्वारा यहां लाया गया यह अविश्वात प्रस्ताव मनिपूर की बात नहीं है निशन मनिपूर के आड़ में ये अपनी राजनितिक रोटियां सेखने के लिए आज यहां उपस्तित हुएं पिछले दो दिन से मैं सुन रहा हूँ अद्यक्स मौदे हम इनको भी बता दें कि अगर ये इनका वर्ताव रहा तो इनकी बात भी इस प्रजातंत्र के मंदेर में हम सुनने नहीं देंगे बून रूप्स में हमस्ति करना चाहते हैं अद्यक्स मौदे जो आज जो इस शेत्र में और इस सदन में प्रस्तुति करण हुई है ये वो बादल है जो गरजना चाहते हैं लेकिन बरस्ते नहीं ये वो बादल है जो चर्चा में रहना चाहते हैं लेकिन चर्चा सुनना नहीं चाहते हैं अद्यक्स मौदे आज अद्यक्स मौदे ये अविश्वास प्रस्ताव जुला गया है सारे आवश्यक विमर्ष एक तरव रखे गए हैं और इनकी हच एक तरव हमारे देश के प्रधान मंत्री ने हमारे देश के प्रधान मंत्री ने सबावति मौदे सदन के महार मनिपुर पर समवेदन शील्टा के साथ ब्यान दिया लेकिन इनका हट है कि ब्यान सदन के अंदर दे ग्राम अंत्री जी ने यहां बैठ कर दिन प्रती दिन स्पष्ट किया कि जिस दिन जिस घंटे पे आप चर्चा करना चाहते हैं हम तयार है करना कि देखें लेकिन सत्र दिन इसी तरह यह सदन को इनों ने चलने नहीं दिया सत्र दिन मजबूर करके स्थगित किया और आज आद्यक्स मौपपती मौदे मैं इस पष्ट करना चाहता हूँ कि जो यह लोग मौन वरत की बात करते हैं मैं इनसे पूछना चाहता हूँ 1993 में जब मनिपूर की जातिय हिंसा में 750 लोगों की जान गई थी तब तक कालीन प्रधान मंत्री नरसिमा राउजी ने सदन के अंदर मौन वरत यूधारण किया था इसका जवाद ये दे और केवल संदे 1993 में नहीं लेकिन 2011 में जब मनिपूर में 123 दिन ब्लॉकेड चला जातिय हिंसा चली तब उस समय में भी तदकालीन प्रधान मंत्री मन मोहन सिंगी ने सदन के अंदर मौन वरत क्यूधारण किया था इसका उत्तर भी ये लोग दे तो सवापती मौदे मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि ये अगर दोगली राजनीती नहीं है ये अगर politics of convenience नहीं है तो क्या है मैं पूछना चाहता हूँ आज सवापती मौदे लोग तांत्रिक व्यवस्था पर मैं इनको भाशन नहीं दूँगा लेकिन जो इनकी अफसरवादी सोच है उसका परदा फास पूरे देश के जनता के समख्ष में रखना चाहता हूँ ये जो समू है I.N.B.I.A. इस समू में एक प्रफेसर है जो मुरैलिटी की बात करते हैं सिधानतों की बात करते हैं मूल्यों की बात करते हैं लेकिन प्रतिनिद्व वो एक ऐसे दल के करते हैं जिनोंने ब्रश्टा चार की नई कीरती मान स्तापित की इस I.N.D.I.A. समू में एक ऐसी समू की नेत्री है जिस समू की नेत्री सोचती है कि कश्मीर को भारत जिसा जोड़ना सबसे बड़ी भूल है ये इनका असली चरित्र है मुझे लगता है आप बहाना डून रहा बाहर जाने का ये उचित नहीं है ये उचित नहीं है आपने अभिश्वास प्रस्ताव लाया उसका उत्तर सुनिया ये बिल्कुल संदे लबस्था का अपमान है ये बात कर बाकर कर नोट कर दिया है अपनो प्लीज अन्रबर मिनिस्टर प्लीज सवापती मौदे देश की जनता ने इनको बहार का दर्वाजा दिखा दिया है अब सदन से भी स्वयम बहार जा रहे हैं इने तो जवापती मौदे अपने अविश्वास प्रस्ता पे स्वयमी विश्वास नहीं सुन लो सुन लो सुन लो तहरिय रखो और सुन लो इतने उत्तेजित मत हो जो देश की जनता ने परिनाम दिया है वो स्विकार करो अब सवापती बहुत है इनके जो एक समू है आई डॉट एन डॉट डी डॉट आई डॉट ए घमंडिया समू उस समू में आम आदमी पार्टी के कारेकरता ने स्वयम यूपिये सरकार पर टू जी और कोल स्कैम का पियाय लगवाया और आज कॉंग्रिस का हाथ आपके साथ ये सिती अंदर की बात और वही सिती सवापती मौदे हमारे टीमसी के साथ ही यहां बैठे हुए थे जिस टीमसी के बारे में अधीरदा रोज इस सदन में लपक लपक कर ब्रश्टाचार की बात करते थे चिटफंड की बात करते थे अपने संसद्य शेत्र में कारे करताओं की कतलों की बात कर रहे थे आज वही कॉंग्रिस पार्टी और वामपंती बदल हाथ में हाथ उस टीमसी के साथ मिला रहे हैं तो ये इनकी हस्लियत है और जो मैं कहना चाहता हूँ सवापती मौदे कि अगर इन लोगों को अपने गड़ बंदन में एक दूसरे की विरोधी होकर भी सत्ता के लालज के साथ पूरे तरीके से कुन्बे की तरह साथ में आ रहे हैं आर जेडी और जेडी यू की बात करें लालु प्रसाद याध्र जी पर जो रोजगार का आरोप लगाया था जमीन पर रोजगार का एक आरोप लगाया था वो जेडियू के वर्तमान के अध्यक्ष ने स्वैम सीबी आई को सबूत अपने हाथों से दिलवाया था और आज दोनों हाथ में हाथ मिला कर चल रहे है ये सविधान बचाने की बात करते हैं सवापती मौदे ये क्या अपना इमान पहले बचा पाएं उसका उत्तरदेश की जंता को दे आज सवापती मौदे विचित्रसिती है आगे आगे आपका स्वागत है आज बड़ी विचित्रसिती है सवापती मौदे कि जिनके दिल नहीं मिलते वे दल मिल चुके जिनके दिल नहीं मिलते वे दल मिल चुके हैं और जिनके इतिहास में वेचारिक या व्यवारिक संबंध या सिधान्तिक संबंध न हो वो आज लोकसभा चुनाव के लिए एक साथ होकर लोक तंत्र बचाने की आवाज लेकर आज सदन में आया जहां मनिपूर हिंसा की बात की गई सवापती मौदे इस मनिपूर की घटना का इस्तमाल या मैं कहूं दुरुपयोग करके अपना लॉंच पैड बनाने की ये कोशिश कर रहे हैं जो मनिपूर में घटना घट रही है ये निंदन निया है घोर निंदन निया कोई भी भारत ये नागरिक इसका सपोर्ट नहीं कर सकता हम सब के लिए ये घोर निंदी ने घटना है लेकिन अध्यक्स मौदे सवापती मौदे अगर भारत के इतिहास के काले पन्ने पल्टें तो मैं पूछना चाहता हूं सन 1964 के बंगाल के दंगे के समय में ये मौन क्यूं थे और अगर सन 1964 की हम बात न करें तो सन 84 के सिख दंगों के समय में जब चार हजार हमारे सिख भाई भेनों को जिंदा जलाया गया था तब ये मौन क्यूं थे मीरट के सन 87 के दंगों के समय में ये मौन क्यूं थे और सन 1990 से तीस साल जो कश्मीर में 40 हजार लोग की मौत हुई और कश्मीर जल रहा था तब ये मौन क्यूं थे और मैया धीरंजन जी का जो शब्द था जो अंग्रेजी का कोटेशन उन्होंने दिया इन सभी समय में एवरी मौनिंग सभापती मौदे न्यू विडोस वर हाउलिंग एवरी मौनिंग न्यू चिछिल्न वर क्राइंग एवरी मौनिंग न्यू हाऊसेज वर फॉलिंग और मुख-दर्शक के रूप में हमारे ये साथी बैठकर सरकार में बैठे हुई थे आज यहां बैटकर गौरव गोगई जी ने सबर रखो सबर रखो सबर रखो गौरव गोगई जी ने आसाम अकॉर्ड की बात की जिस आसाम अकॉर्ड की बात की उस आसाम अकॉर्ड का क्रियानवेन कॉंग्रिस की सरकार ने कभी की आज मैं पूछना चाहता हूँ कि हमारे पड़ोसी देश बंगलादेश के साथ 68 वर्षों में हमारे बॉर्डर को निर्धारित नहीं किया थे 2014 में जब प्रधान मंत्री जी ने शपत ली एक साल के अंदर बंगलादेश का बॉर्डर निर्धारित करने का काम प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया अगर सच्चाई वे बताओं प्लीज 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 अगर बोलते हो तो सुनने की समता रखो सुनने की समता रखो जनता ने आपकी चिल्दाने का पैड़ जाहिए पैड़ जाहिए पैड़ जाहिए जवापती महदे जवापती महदे नौर्टीज की सारी समस्या कॉंग्रेस की तुष्पी करण की राजनीती के साथ शुरुआत हुई जब उनको अपनी फाइदा नौर्टीज में विदेशी घुस्पेटियों को अंदर लेकर उनको नागरिकता देनी की कावियात की शुरुआत और शरण और पैचान देनी की कावियात की शुरुआत है चार्च स्वापती मौदय बड़ी लंबी है 1960 के दशक में जब मनिपूर में अलगावादी समू ने हिंसा की शुरुआत की जब वो जनम हुआ तो वो कौन था जो उनके साथ बैठकर चर्चा करने के लिए तयार था वो कौन था जिनों ने उनके साथ बैठकर समझाता किया और आप भूल गए 1993 में जब 123 दिन मनिपूर जल रहा था आपकी सरकार यहां भी थी आपकी सरकार यहां भी थी और आपकी सरकार वहां भी थी और आज आप मनिपूर के और आज सवापती महुदे अधीरदा उठकर कह रहे थे कि मनिपूर के सांसद क्यूं नहीं बोले उस समय मनिपूर का सांसद इस सदन में रोते रोते हुए उनका वक्तव्य क्या था इस संसद में मैं पूर्णा चाहता हूँ जब आपकी सरकार यहां भी थी और आपकी सरकार वहां भी थी मनिपूर के सांसद ने इस संसद में उन्नी सो तिरानवे में वक्तव्य दिया उन्होंने कहा, and I quote, the state government is helpless, it has no funds, the state government cannot even afford to purchase weapons for the security persons to fight the insurgents. Please, ये सुनियेगा, please think that Manipur is a part of this country, it affects the whole nation, शायद Congress के नेता को इन शब्डों को सुनना चाहिए था कल नहाँ भाशन देने के पहले, मुझे आज सभापती महुद है, मुझफर वारसी जी की शब्ड याद आती, और मैं कोट करना चाहता हूँ, औरों के ख्यालाद की लेते हैं तलाशी, औरों की ख्यालाद की लेते हैं तलाशी, और अपने गिर्बान में ज्छाका नहीं जाता है, आज ये सिती उतपन हो गई है, तत्यों के आधार पर अगर हम बात करें, कल ग्रा मंत्री जी ने सदन में पूरा व्यख्यान दिया, इनके मंत्री संत्री न तंत्री एक बार भी मनिपुर गए, हमारे ग्रा मंत्री तीन दिन वहां राद दिन बिताए हैं, हमारे राज्य मंत्री ने 23 दिन नित्यानंद राईजी ने मनिपुर में बैठ कर सिती का जायजा लिया आज राहत राशी वहां पहुची है अनाज पहुचा है वर्चूल सिस्टम से स्कूल चल रही है आर्मी की फोर्स पहुची है इवैक्यूएशन में हम मदद कर रहे हैं जो भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं और आकड़े की आप बात करते हो तो आकड़ी की पुष्टी करो ये पिछले नौ साल मनिपूर में सबसे शांती पूर्ण समय रहा है इंसरजन्सी के दृष्टी कोण से आपके दस साल से तीन गुना कम इंसरजन्सी हुई है और छे गुना कम सिविलियन देट्स आज मनिपूर में हुआ है सवापती बहुत है नौर्टी इसकी जब हम बात करते हैं नौर्टी इसकी जब हम बात करते थे एक दशक पहले तो चित्र हमारे दिमाग में आता था हिंसा का चित्र आता था आतंग का चित्र आता था अस्तिरता की चित्र आता और उसके पीछे कारण यह है कि दशकों से जो सरकार रही थी उनकी सोच विचारधारा थी कि अगर border villages में और उत्तर पूर्वी शेत्र में अगर विकास किया तो वहाँ जागरुक्ता उत्पन होगी इसलिए उन्हें विकास से वंचित रखा जाए हमारे प्रधान मंत्री ने 2015 में देश के प्रधान मंत्री ने पहला कदम लिया जो भी हिंसिक संगठंते मनिपुर्ग उन और उसके बाद पहला कदम जो लिया विकास व्याप्यक्त सोच के साथ एक विचारधारा के साथ उन्होंने एक विकास का मंत्र दिया सभापती मौद है विकास का मंत्र दिया हीरा क्योंकि उत्तर पूर्विय शेत्र भारत का हीरा है हीरा मतЛब हाईवे, हीरा मतलब इंटरेट, हीरा मतलब रेलवे, हीरा मतलब एवियेशन और जिस उत्तर पूर्वी शेत्र में केवल धाई हजार करोड का रेलवे बजट होता था, आज दस हजार करोड रुपे का रेलवे बजट है, सवापती महदे आपको आश्चर ये होगा कि मेगाले जैसे राज्य में मेगाले जैसे राज्य को सौ साल इंतजार करना पड़ा जब तक प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी नहीं बने कि मेगाले को अपने सौ साल में पहला स्टेशन मिला जब बीजेपी और एंडिये की सरकार नागलेंड को सौ साल बाद शोकूवी में एक रेलवे स्टेशन दूसरा रेलवे स्टेशन मिला और इसी के साथ साथ जब यूपीये की सरकार थी उस समय सडक की प्रगती और विकास गटकरी साहर के यहां बैठे हुए हैं देड़ किलोमेटर प्रती दिन की कच्छवा चाल के आधार पे चलती हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी और गटकरी जी की जोड़ी ने आज उत्तर पूर्वी राज्य में साड़े तीन किलोमेटर प्रती दिन की रफ्तार से आज सड़क बनाने का काम किया है हाईवेज और ब्रिजिस की जाल बनी किरिन रजुजुजु के साथ मेरा प्रवास्वा हुआ है हमने दोनों देखा है कि भारत में अगर पानी पर सबसे लंबा पुल बना है तो अगर कहीं बना है तो ढोला सदय ब्रिज रम्म पुत्र पर हमारे असम के राज्य में बना हुआ है और उसी के साथ किसी ने कभी कलपना नहीं की थी उत्तर पूर्वी राज्यों के बारे में पर उत्तर पूर्वी राज्यों को विश्व के साथ जोडने का अगर संकल्ब किसी का रहा तो भारत को मियान मार और थाइलंड के साथ सूपर हाइवे बनाने का काम प्रधान मंती कि इनके अरुनाचल प्रदेश और सिकिम हमारा भी है पर मेरे साथी है अरुनाचल प्रदेश के हमारे वहां के भी सांसद मेरे साथी पर अरुनाचल प्रदेश और सिकिम दो उत्तर पूर्वी राज्यों में आजादी के 67 वर्ष बाद भी एक भी एरपोर्ट नहीं नौ सालों में अरुनाचल में एक नहीं लेकिन तीन तीन एरपोर्ट, टेजू, पासीगाट और हुलोंगी बनी है और सिंकम में पक्योग जिस अरुनाचल प्रदेश में केवल नौ हवाई अड़े थी आज उस अरुनाचल प्रदेश में सवापती मौदे सत्रा हवाई अड़े हैं, सत्रा हवाई अड़े जो सेवन सिस्टर्स कहलाती थी उस समय में ये सेवन निगलेक्टिट सिस्टर्स थी लेकिन प्रदान मंत्री जी के आने के बाद आज उत्तर पूर में प्रदान मंत्री जी के पूर्वोदे के मंत्र के साथ विकास का एक नया उदय, पूर्वदय में हो रहा है, मुझे दुख भी हुआ सभापती मौदे, और मुझे आश्चर्य भी हुआ, हमारी कोशिश रहती है कि इस संसद में, कभी भी व्यक्तिगत, आश्चिक, हमें एक दूसरे के साथ सहमत नहुं, हमें एक एक दूसरे के नीत पर हमारी नियत पर कटाक्ष जरूर करें, पर व्यक्तिगत आरोप कभी नहीं होना चाहिए, और जो आरोप इस हाउस में किया गया कल सभापती मौदे, मुझे आश्चर्य भी हुआ और दुख भी हुआ, जब राहूल गांदी जी ने सदन में कहा, कि प्रधान मंत्री के ल कि जिस प्रधान मंत्री ने उत्तर पूर्वी राज्य को विश्व के साथ जोड़ा है, जिस प्रधान मंत्री का उत्तर पूर्वी शेत्र के साथ दिल का रिष्टा है, जिस प्रधान मंत्री ने भारत के दुश्मनों को उत्तर पूर्वी राज्य से खदेड़ खदेड़ क बाहर कर दिया हो जेस प्रधान मंत्री के रोम रोम में भारत माता बस्ती हो जेस प्रधान मंत्री ने भारत कश्मीर को भारत के अभिन अंग पनाने के लिए अनुचे 370 रद किया हो शामा प्रसाद मुखर जी के सपने को एक एक विधान एक प्रधान और एक निशान को साबित किया हो मैं बताना चाहता हूं विपक्ष को सभापती महुदे कि भारत को अलग अलग टुकडों में देखने की विचारधारा आपकी है हमारी में हमारी सभापती महुदे बैटो बैटो आराम से बैटो आपने ही चेंज कराया मुझे कान खोल के सुन लो सत्य सुन लो आपने ही चेंज कराया अब मेरा मूमत खुलवाना सभापती महुदे जिस अविश्वास प्रस्तापको ये ले क्या है इसका सत्य जदेश की जनता के समक्ष होनी चाहिए जिस तरह से एक एक वर्ग का विश्वास तोड़ा गया है और जिस तरीके से प्रधान मंत्री जी ने एक एक वर्का अविश्वास को विश्वास में परिवर्तित किया है वो सत्या आज इस सदन के द्वारा देश की जंता के समक्ष जाने चलिए किसान सवापती मौदे इस देश की रीड की हद भी 60 प्रतिशत आबादी हमारी कृशी प्रधान राष्ट है लेकिन अगर किसान का पीट तोड़ने वाला कोई काल खंड रहा तो 2014 के पहले रहा आज हमारा किसान को समर्थर मोल परियाप मात्रा में मिल रहा है उसकी खरीदगी आप परियाप मात्रा में हो रही है आज हमारे किसान आज हमारे किसान कितने उत्तेजित हो रहे हैं सभापती मौद है, खुझली बहुत आती है, खुझली बहुत आती है, आज हमारे किसान को सभापती मौद है, धान की खरीदी में 90 प्रतिशत विद्धी हुई है, गेउ की खरीदी में 75 प्रतिशत विद्धी हुई है, नरेजिन जी यहां बैठे हुए है, हमारे समर्थन मूल की हम बात करें 2014-15 में धान की MSP 1360 थी आज धान की MSP 2183 है 60 प्रतिशत की व्रिद्धी हुई है कल कपास की बात की गई कपास की MSP की हम बात करें कपास की MSP 3350 रुपए होती थी आज वही कपास की MSP बढ़कर 6620 हो चुकी है 80% की व्रिद्धी होगी है सोयावीन की MSP 2560 रुपए होती थी आज 4600 रुपए हो चुकी है 80% की व्रिद्धी हुई हाँ तो जहां हमारे देश का किसान हमारे देश का अंड़धाता सम्रिद्ध हो चुका है उसी के साथ साथ किसान के लिए जो सीमान्त हमारा क्रिशक है असी प्रश्टिशत हमारा क्रिशक आज भी सीमान्त क्रिशक है उसके लिए एक सुरक्षा कबच के रुपे किसान सम्मान निदी के जरिए छे हजार रुपईया प्रती वर्ष साड़े ग्यारा किसानों के खातों म दो लाग चालीस हजार करोड रुपए प्रधान मंत्री ने पहुँचाने का कारियत गिया यही अंतर है तुष्टी करण और संतुष्टी करण के बीच में असवापती मौद है और इसी में मैं बताना चाहता हूँ मध्य प्रदेश में भारत्य जंता पार्टी की शिवराज सिंजी की सरकार ने इस छहजार रुपए में छहजार रुपए अतिरिक्द मिलाकर बारहजार रुपए या प्रतिसाल असी लाग किसानों के खाते में डालने का कारियक की है हमारे देश के पूर प्रदान मंत्री अटल बिहार वाचबए का एक सपना था कि इंटर लिंकिंग ऑव रिवर्स होना चाहता है और आज उनके सपने को अगर साकार किया है तो प्रधान मंत्री डरिंद मोदी जी ने केन बेतवा इंटर लिंकिंग और रिवर्स के आधार पर किया है 42,000 करोड उपे की होज़ा उत्तर प्रदेश और मद्यप्रदेश के 13 जुलों कुम लाकर 60,000,000 लोग प्रभावित होंगे ये वो बुंदेल खंड शेत्र है जिसने अपने इतिहास में सूखी माटी के अलावा कुछ नसीब नहीं किया था अधियक्ष मौद सभाब अती मौद है आज वहाँ 11,000,000 हेक्टर की सीचाई होगी 105,000 मेगवाट की उरजा का सर्जन होगा और उसी के साथ इस परिवर्तन की स्केल पे भी मैं बात करना चाहता हूँ ये परिवर्तन का स्केल आजादी से 2003 तक 56 साल कॉंग्रेस की सरकार रही चपन साल साड़े साथ लाख हेक्टर की सीचाई हुई थी और बीस वर्ष में 2003 से 2003 तक 20 वर्ष में 45 लाख हेक्टर की जमीन की सीचाई हुई है चे गुड़ा और जहां और जहां अब पिर केज़ित होगे और जहां और जहां चपन वर्ष में 45 लाख हेक्टर की सीचाई की योजना दी वहां प्रदान मंत्री नरेंद्ध मोदी जी की सरकार ने एक योजना में साड़े दस लाख हेक्टर की सीचाई की योजना जिलवाई ये इसी बात का उधारन है सभापती मौद है कि डबल एंजिन यानि डबल विजन तुष्टी करण से किसान का भला नहीं होता बलकि संतुष्टी करण से ही किसान का भला होता है गरीबों की अगर हम बात करें हमारे सभापती मौद है योजना बद तरीके से गरीबों को बैंक के अकाउंट से अलग रखा गया हमारे देश के पूर प्रधान मंत्री ने कहा कि जब एक रुपईया भेजा जाता है केवल 15 पैसे खाते में पहुंचता है मतलब 85 पैसे बिचोलियों की दुकान के आधार पर जाता है आज हमारे प्रधान मंत्री के द्वारा नरेंद मोदी जी के द्वारा 50 करोड जन धन अकाउंट स्तापित करके 25 लाक करोड उपए गरीबों के खाते में डालने का कारिय किया गया है सभापती मोदी हमारे गैस के कनेक्शन उजवला महिलाओं के लिए हमारे घरों के 3.5 करोड हमारे शेत्र हमारे देश की जनता को उत्पन करने के लिए हमारे प्रधान मंत्री जी की सोच अर्थ विवस्ता की बात हमारी वित्त मंत्री जी ने किया मैं एक बात उनकी बात में जोड़ना चाहता हूँ स्कैम्स की लंबी लिस्ट कल घरा मंत्री जी ने पड़ी थी कोल का स्कैम हुआ, टू जी का स्कैम हुआ अनेक स्कैम हुए और आज मैं बोलना चाहता हूँ कि जिस रहा पर इंडिया नहीं लेकिन भारत चल रहा है प्रधान मंत्री जी की नितित में जहां कोई निति हित नहीं होगी केवल राष्ट्र हित होगी उसी संकल्प के साथ हम लोग आज चल रहे हैं नौ साल में सभापती बहुत है हम लोग दस नंबर आर्थिक व्यवस्ता के रूप से आज पांच नंबर तक पहुँचे हैं ये एक बड़ी बहुत बड़ी उपलब्दी है लेकिन आज मुझे आश्चर्य है जब कहा जाता है कॉंग्रिस के एक नेता के द्वारा कि इस शेत्र में ओवर कॉंफिडेंस देखी कॉंग्रिस की नेता ब्यान देते हैं कि सरकार चाहे किसी के भी हो लेकिन भारत को तीसरी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता बनना तो अरिथमिंटिक इनेविटिबिलिटी है तो ये इनेविरिटिबिलिटी की गैरिंटी आपने 9 साल पहले क्यों नहीं दी कॉंग्रिस की सरकार के समय आजादी से आज तक सड़ सड़ वर्शों में हम लोग केवल 12 नंबर से 10 नंबर पर पहुँचे और जब 9 साल में 10 नंबर से हम 5 पर पहुच जाएं तो अरिथमिंटिक इनेविटिल पढ़ जाती ये दौगली नीठी कहां से हुई और आज हमारे दोस्त अमोल कोले जी ने पर कैपिटा इंकम की बात उठाई मुझे खुशी है उन्हें ने उठाई आपको आश्चेरे होगा सभापती मौदे ये सुनते हुए कि भारत सड़ सड़ सालों में भी सब साउथ आफ्रिका की पर कैपिटा इंकम को हमने पार नहीं किया जब इनकी सरकार होती थी 9 साल में पर कैपिटा इंकम आज डबल हो चुका है सभापती मौदे हमारी सोच और विचारधारा बैंकिंग सेक्टर की हम बात करें बैंकिंग सेक्टर देश की रीड की हट्डी होती है और लोन्स तो इनके समय में बच्चों का खेल हो गया थी एक कहावत थी कि फोन पर लोन ये स्थिती हो गई थी साड़े पांच लाग करोड से जादा एन पीए का पहाड छोड़के गए थी आज उसकी सफाई अरुन जेटली जी ने और निर्मला सिता रमन जी ने करके देश को आगे बढ़ने के लिए कैपेक्स की एक नई रचना की शुरूआ थी कभी हम कलपना कर सकते थी कि भारत में दस लाग करोड रुपए का कैपेक्स का प्रोग्राम होगा और इंफ्रास्ट्रक्चर का कैपेक्स का प्रोग्राम भी ऐसे कि दस साल में 15,000 किलोमीटर की रेलवे लाइन बनी और NDA सरकार के समय में 26,000 km की रेल्वे लाइन बनी हाइवे की निर्मान की बात करें तो 66 वर्षों में 91,000 km के हाइवे और 9 वर्षों में गटकरी साब जी हाँ बैठे हैं 55,000 km की हाइवे 9 सालों में 1,45,000 km की हाइवे बनी और यही सिती सिविल एवेशन के शेत्र बें 74 एरपोर्ट 66 वर्षों में और 148 एरपोर्ट 9 वर्षों के अंदर और इसी के साथ जो हमारा पावर डेफिसिट कंट्री था आज पावर सप्लस हो गया हम लोग स्टील इंपोर्टर होते थे आज स्टील एक्सपोर्टर बन गए हैं 216 गिगावाट से 420 गिगावाट पर पहुंच चुके कोल के मामले में 565 बिलियन टन से 900 बिलियन टन और इस वर्ष एक बिलियन टन का उत्पाद अंदेश करेगा कोल का सभापती बोदे मैं ये कहना चाहता हूं कि ये अरिथमिटिक इनेविटिबिलिटी नहीं है आज भारत 2014 में दूसरे देशों पर निर्वर होता था प्रदान मंत्रीगी ने आत्म निर्वरता का सिगनल दिया जिस देश में हम लोग जोली निकाल कर वैक्सीन की भीक मांगते थे आज उसी भारत में दो-दो वैक्सीन का विश्टार होता है और उत्मादन होता है दो-सो-बीस करोर टीके लगते हैं कोविन का एप्लिकेशन लगता है एपल से एरबस मैनेक्टरिंग को सिप्री लगा रही है सेमिकंडक्टर से चंद्रायन तीन आज भारत का तिरंगा जंडा भारत में नहीं विश्व में नहीं चाल्द पर लगाने का संकल प्रदान मंत् आटो के सेक्टर में साथ नमबर से तीन नमबर टेरेकटर में बारेन से दो नमबर ये अरित्मेटिक नहीं है यह सशक नेक त्वर और रिक्षता पूर्ण सरकार का परिणाम है मेरे स्वापत्य मौदें प्रदान मंत्री जी का संकर्प है कि तीसरी पारी में भारत वे वर्ल्ड क्लास इंफ्रस्ट्रक्चर गाउ गाउ तक हम पहुचाएंगे ये मोदी जी की गैरेंटी है वाज सवापती मोदे ये स्वच इंडिया अभिहान की बात कर रहे हैं ये कहते हैं ये कहते हैं कि नफरत के बजार में मोभबत का दुकान लाएंगे इनका दुकान तो भरष्टा चार का दुकान है जूट का दुकान है तुष्टी करन का दुकान है आइंकार का दुकान है केवल का नाम दुकान का बदलते हैं सामान वही है राहत इंदारी जी का के शब्द मुझे याद आते हैं कि नए किर्दार आते जा रहे हैं मगर नाटक पुराना चल रहा है मैं ये कहना चाहता हूँ कि अधिर अजन चौदरी जी ने स्वैम कहा कि ये मजबूरी का गड़बंदन है मैं उनको वोड़ करना चाहता हूँ उन्होंने एक इंटर्वियू में कहा था दिर्दाने सबको लगा है कि इस समय जो मोदी शाह का जगरनाट चलते हैं सबको लगा है कि इस समय जो मोदी शाह के जगरनाट चलते हैं सबको एक जुट होना जरूरी है ये मजबूरी है पॉलिटिक्स में तो मजबूरी रहती है आज ये अविश्वास प्रस्ताव इसलिए लेके आए हैं मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कौन सी इंडिया की आवाज ये उठाते हैं जब विदेश जाकर टू इंडियास की बात करते हैं ये कौन सी इंडिया की आवाज उठाते हैं जब गलवान में हमारे सेना के शौरिया और उसी के साथ सर्जिकल स्ट्राइक पर उंगली उठाते हैं ये कौन से इंडिया की आवाज करते हैं जो करोना जैसी भीशम समस्या में राजनीती पर उतर जाते हैं और आज पिछले दो दिनों से सभापती मौद है, मैं सुन रहा हूँ विपक्ष को, कोई महावारत की बात कर रहा है, कोई रामायन की बात कर रहा है, कोई रावन की बात कर रहा है, अच्छा है कि आज धरम की बहुत बायाद आई इनको, कोई जनय उधारी है कोई मंदर की परिक्रमा कर रहे कोई यग्या आयुजित कर रहे कोई पार्टी तो अपने संकल्प पत्र में विजाल रहे हैं कि रामवन गमन पत्का हम संकल्प करते हैं मैं इनको स्पश्ठूरुप से बटाना चाहता हूं ये मुकोटा नहीं चलेगा हमारी देश की आज 140 करोड जंता की आस्ता और पीडियों की सपना हमारे मर्यादा पुर्शोत्म भगवान राम का भव्या मंदिर अयोध्या में प्रदान मंत्री नरेंद मोधी बदा रहे जा रहे हैं आज इनको मैं कहना चाहता हूँ कि तीसरी बार भी दो बार आपको रिजेट किया है तीसरी बार भी प्रचंड भावमट के साथ एंडिये की सरकार यहां स्तापित होगी प्रदान मंत्री नरेंद मोधी जी के नेतित में भारत आज चल चुका है अमरित काल से शतापदी काल के सफर पर विश्व गुरू के रूप में भारत स्तापित होगा इसमें कोई दोर आए नहीं और आप इस सत्य को अपने जूट के साथ प्राजित नहीं कर सकते मैं अंतबे चार लाइन करके अपना बात समाब करता हूँ नाकपनी पुष्ट दे नहीं सकते ब्रष्टाचारी जनहित सोच नहीं सकते आपातकाल लगाने वाले सम्विधान की रक्षा कर नहीं सकते जनता विरोदी की जिनका रहा है तियास कितने भी चेहरे बदले कितने भी चेहरे बदले जनताके हो नहीं सकते जी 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 ये आप ये आपका विशे नहीं है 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 विजे हंसादा जी बोलिए जी सर पांच मिनिट फ्ली अपने भाई मैं अपने पार्टी जे में के तरफ से समर्थन में खड़ा हुआ